मोधी जी पांच सार पहले जब प्रधान मंतरी बने तो सबसे बड़ी चिंता लोगों की थी कोई ये तो गुजरात के मुक्ष मंतरी रहे कोई अनुभव नहीं है विदेश नीती कैसे चलेगी तो कुछ तस्वीरे मैं दिखाना चाहता हूँ कि कैसे आपने विदेश नीती को बाएं हाथ का खेल बना दिया कुछ तस्वीरे हम देए कि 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 अपने आपने आप एक अरीप परिवार का कोई विजयेशू में पढ़ा हुए वह थिने एक चायवाला इतने बड़े बड़े दुन्या के रास्ता देव श्राज आपने सही कहा जब मैं 2014 का चुनाव लड़ रहा था, तो उस समय मेरी सबसे बड़ी आलोचना जो होती थी, यह होती थी. लेकिन प्रधानमंत्री बनने के बाद, मुझे जब शपत का निमंत्रन मिल गया, और मैंने सार देश के नेताओं को निन्वाइड किया, तो यह सारे पंडितों के लिए समच्या हो गए, कि यह क्या हो गया, कि यह सपत अभी लिया नहीं है, और इसने ऐसा ही तीर छोड़ दि तो वही से फिर यात्रा शुरू हुई, मेरा बेक्ग्राउंड क्या है, क्या नहीं है, उसका मेरे काम, मेरे सपने, मेरे प्रियास, उससे कोई लिएना देना रही है, लेकिन अमेरिका ने तो मोधी जी आपको वीजा नहीं दिया था कई साल तक, और फिर पांच बार अमेरि नहीं दिया इतना ही नहीं वीजा कैंसल करने का थपपा लगाया था और अब ट्रम्प कहते हैं कि में परिवारी कुछते हैं इवांका आपकी पहने दुनिया में आज जो आपने जो चीजे दिखाई ये दुनिया के सभी बड़े प्रमुख लोग थे दिमाग से ज़्यादा व्यक्ति के दुरूप से मैं दिल से काम लेता हूँ जब टेबल पर बैठते हैं आमने सामने बैठते हैं तो उसमें दिमाग प्रमुख होता है लेकिन टेबल पर से उठते हैं तो दिल से जुड़ने की कोशिश करता हूँ है और मेरा मेरी तनी समझ है कि बाकी चीजें एक और है आपकी personal chemistry कैसी है वो मेटर करती है और उस बात को मैंने करने की बड़ी कोशिश की इस से भी ज़्यादा पूरना बहुमत की सरकार हमारे देश में हमारे political पंडित भी इसकी ताकत नहीं समझते हैं 30 साल तक देश में पूरना बहुमत की सरकार न होने का एक सबसे बड़ा खामियाजा विश्व में हमारी स्विकृती के लिए सवालिया निसान बन गया कोई भी देश होता था यार कितने दिन रहेगा यह निरने करेगा कौन मानेगा मैं विदेश निती की सफलता के पीशे दुनिया के देशों की भारत के प्रती जो भाव जगा है उसका सबसे पहला क्रेडिक इस देश के 130 करोड नागरीकों को देता हूँ 2014 में 30 साल के बाद उन्होंने पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनाई उस सरकार का परणाम है कि दुनिया के देशों को भारत के प्रती एक विस्वास पैदा हुआ है पूर्ण बहुमत की सरकार की बहुत ताकत होती है इस चुनाव में भी मैं देश वास्चों को यही कहता हूँ कि भारत जैसे विशाल देश और आने वाले दिनों में एशिया की सेंचुरी की जब चर्चा करते हैं तब भारत का रुत्बा और बढ़े ये हिंदुस्तान की 21 भी सदी के लिए उप्योंगी है इसलिए सरकार पूर्ण बहुमत की ही चुननी चाहिए पूर्ण बहुमत वाली सरकार अपने साथी दलों को साथ रख करके आगे बढ़े ये भी भारत की विशेस्ताओं के कारणा आवशक है दूसरी बात आपने अगर पूरी तरह एनालिसिस किया होगा तो मैं कभी ये कोशिस नहीं करता हूं कि जो नेता मुझे मिल रहा है उसके मैंने उसके विशे में मैंने क्या पढ़ा है क्या सुना है उसका बैग्ग्राउंड क्या है वो क्या सूथता है जब मैं वन टुवन म समाग में भरके नहीं मिलता हूं वो जैसा है वैसा मैं उनसे मिलता हूं और मेरे फर्स्ट एक्स्पिरियंस के आधार पर चीजों को मैं स्टेप बे स्टेप आगे ले जाता हूं उसके करण सामने वाले को भी एक समाधान होता है वरना दुनिया के किसी नेता के विशे में प्रोफाइल पढ़के जाओगे तो पचास की चीज़े होती है उससे कभी हम सही मुल्याकर नहीं कर पाते हैं और तीसरी बात कोई भी बात करूं मेरे दिल में कभी ये इच्छा नहीं रहती है कि मैं अपना प्रभाव छोड़के आओं इस बिलकुल मेरे मन में इच्छा न उसको भारत के लिए एट्रेक्ट करो